पाकिस्तान के खिलाफ इस पूरे विश्व कप में भारत के जो दो खिलाड़ी निर्णायक साबित होंगे, गेम चेंजर होंगे, वे मेरे हिसाब से हैं विराट कोहली और दूसरा नाम है रिषभ पंत। वही विराट कोहली जिनके बारे में IPL के शुरुआती मैचों में धीमी बल्लेबाजी देखकर कई विशेषज्ञों ने कहा कि टी ट्वेंटी विश्व कप में उनकी जगह किसी युवा बल्लेबाज को जगह देनी चाहिए। क्रिकेट का यह फॉर्मेट युवाओं के लिए है। एक बल्लेबाज की एक ओवर में की गई धीमी बल्लेबाजी आपसे मैच छीन सकती है। खूब बहस हुई जिस पर विराम लगा कप्तान रोहित शर्मा के बयान से। रोहित ने कहा कि बिना विराट भारत की टीम विश्व कप में जा ही नहीं सकती। विश्व कप अब शुरू हो चुका है। आप अमेरिका में असमतल उछाल वाली और अनिश्चितताओं से भरी क्रिकेट पिचों पर अच्छी अच्छी टीमों की बुरी हालत होते देख रहे हैं। कमोबेश वेस्टइंडीज की पिचों पर भी बल्लेबाज संघर्ष करते दिख रहे हैं। ऐसे में ताबड़तोड़ शॉट लगाने वाले खिलाड़ी जो IPL में तो हीरो थे, वे इस विश्व कप में कितने चल पाएंगे कहना मुश्किल है। चलें भी तो मैच विनर और लंबे टूर्नामेंट में टीम को आगे तक ले जाने वाले खिलाड़ी कोहली, विलियमसन जैसे ही होंगे। वे जो सेंसिबल क्रिकेट खेलते हैं, कॉपी बुक स्टाइल में शॉट मारते हैं, गेंद के हिसाब से शॉट खेलने वाले, न कि पहले से तय करके शॉट लगाने वाले। तो विराट कोहली भारत की बल्लेबाजी की रीढ़ होंगे, जिस तरह से वे सालों से रहे हैं। रोहित ने पिछले विश्व कप में जिस तरह अपनी बल्लेबाजी का तरीका बदला है और वे बेखौफ आक्रामक शॉट पहली ही गेंद से खेलते आ रहे हैं, वह भी मुझे लगता है कि खूब काम आएगा। अगर रोहित चल गए तो शुरू के छह ओवर में ही मैच को विरोधी से कोसों दूर ले जाएंगे। रिषभ पंत को मैं विराट के बाद दूसरा गेम चेंजर उनकी मेंटल टफनेस, उनकी मानसिकता के कारण कह रहा हूं। वे पिच पर कभी दबाव में दिखते ही नहीं हैं, आज तक नहीं दिखे मेरे हिसाब से। उनके एक हाथ से मारे गए सिक्सर बताते हैं कि रिस्क लेने की एबिलिटी, रिस्क लेने से उन्हें कोई गुरेज नहीं है। टीम कौन है, बॉलर कौन है, पिच कैसी है, इन किसी बातों से उनकी क्रिकेट का स्टाइल कभी प्रभावित नहीं होता। भयानक दुर्घटना से उबर कर आना और फिर से राष्ट्रीय टीम का हिस्सा बनना, विश्व कप के स्क्वाड में भी जगह बना लेना, यह अपने आप में उनकी लड़ाकू मानसिकता बताता है। कितने लोग होंगे जो इस तरह के झटकों के बाद उबर पाते होंगे। जिस तरह से उन्हें विराट कोहली के बाद फर्स्ट डाउन भेजा जा रहा है इस विश्व कप में, उससे भी पता चलता है कि टीम भी उन पर कितना भरोसा कर रही है। भारत की बॉलिंग शमी को बहुत मिस करेगी। अब अगर सिराज bumrah के साथ 50 over world cup, 50 over world cup जैसा कहर बरपा सकते हैं, तो अमेरिका वेस्ट इंडीज के ये पिच तो हैं ही गेंदबाजों के लिए। bumrah पर हमेशा की तरह नजर रहेगी। अब भारत पाकिस्तान का मैच। पाकिस्तान ने क्रिकेट में बहुत बुरे दिन देखे हैं, लेकिन इतने दबाव में वे पहले कभी नहीं थे जितने भारत के खिलाफ इस विश्व कप के मैच से पहले हैं। वे भारत से कई बार हारे हैं, आईसीसी के टूर्नामेंटों में तो ज्यादातर हारे ही हैं। दबाव भारत से सामना करने का नहीं है, उससे कहीं ज्यादा गुना दबाव अमेरिका से हारने का है।
दुनिया की सारी कमजोर टीमों से भी पाकिस्तान हारा है। विश्व कप में भी ऐसे कई झटके लगते रहे हैं पाकिस्तान को, लेकिन अमेरिका की हार के बाद जिस लेवल की फजीहत इस टीम की उनके अपने देश में हो रही है, उसे आप पाकिस्तान के किसी भी न्यूज चैनल पर देख सकते हैं, यूट्यूब लगाकर देख सकते हैं। पाकिस्तान के पत्रकार और पूर्व क्रिकेट खिलाड़ी पहले से मानकर बैठे हैं कि अमेरिका के आगे घुटने टेकने टेक देने वाली उनकी टीम भारत से तो क्या ही जीतेगी। खिलाड़ियों के कंधे झुके हैं और वे किसी तरह से अपने आप को मैच के लिए तैयार करने में जुटे हैं। इतने भारी दबाव के बीच भी अगर आज पाकिस्तान भारत से जीत जाए तो ये पाकिस्तान की जीत नहीं, भारत की हार होगी। हम कहीं ना कहीं चूक रहे होंगे तो ही पाकिस्तान जीतेगा। रिकॉर्ड तो चिल्ला चिल्ला कर कह ही रहा है कि भारत फेवरेट है। world cup टी ट्वेंटी में भारत और पाकिस्तान के बीच सात मैच हुए हैं, जिनमें से छह भारत ने जीते हैं। कुल बारह टी ट्वेंटी मैच दोनों टीमों के बीच आज तक हुए हैं, जिसमें से नौ बार भारत जीता है। पिचहत्तर प्रतिशत मैचों में पहले बॉलिंग करके भारत जीता है। अमेरिका में विश्व कप लाना खेल के विस्तार के लिए अच्छा है, लेकिन पिचों की हालत देखकर लगता है कि अमीर आईसीसी ने क्रिकेट प्रशंसकों के साथ खिलवाड़ किया है, उन्हें हल्के में लिया है। फिर भी चलिए world cup देखते हैं। नमस्कार।